नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम UPSSSC के बारे में एक वैकेंसी के बारे में जानकारी लेकर आए हैं, जो कि आज ही वैकेंसी रिलीज हुई है। और साथ ही साथ में UPSSSC ने आज का अपना 2022 का एग्ज़ाम कैलेंडर भी जारी किया है। तो यदि आप एग्ज़ाम कैलेंडर के बारे में जानकारी चाहते हैं, यानी कि एग्ज़ाम कैलेंडर में 2022 में जो भी परीक्षाएँ UPSSSC के द्वारा आयोजित की जाएंगी उसके बारे में डेट बताई गई हैं, जैसे यूपी लेखपाल की हो गई और भी कई सारी परीक्षाएं हो गई, उसके बारे में बताया गया है। आईटीआई इंस्ट्रक्टर की है और महिला हेल्थ वर्कर की, ये सारी वैकेंसी उसमें है। तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यदि आप कैलेंडर का दे-, देखना चाहते हैं, कैलेंडर के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो भी आप उसको, उस वीडियो को देख सकते हैं। फिलहाल हम बात करेंगे इस वैकेंसी के बारे में। ये वैकेंसी है सम्मिलित प्रवर अवर वर्ग सहायक पूर्ति निरीक्षक मुख्य परीक्षा, यानी कि यह जो आपकी है तो यह सीनियर असिस्टेंट या लोअर असिस्टेंट और supply inspector की पदों के लिए यह परीक्षा आयोजित की जाएगी। यह जो विज्ञापन संख्या है जीरो तीन ऑब्लिक दो हज़ार बाईस का है और इसकी जो ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की तिथि है, इसकी आप 22 अप्रैल 2022 से लेकर 12 मई 2022 तक इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में इसमें जो संशोधन की तिथि होगी वह 19 मई 2022 तक इसमें आप संशोधन कर सकते हैं। यानी कि यदि आपके फॉर्म में कोई, अ, मिस्टेक हो गई है अप्लाई करते समय तो आप 19 मई 2022 तक इसको आप करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यह थी आपकी डेट। अब आगे हम देख लेते हैं फ़ीस वगैरह के बारे में। तो आपकी जो फ़ीस है तो आप, अ, जानती हैं कि अप्लाई करते समय ही फ़ीस को भी भरा जाएगा। इस परीक्षा के लिए जो आपकी, अ, फ़ीस रहेगी, एप्लीकेशन फ़ीस है, वो सामान्य वर्ग के लिए हो, ओबीसी के लिए, एससी, एसटी या विकलांग, यानी कि किसी भी वर्ग के लिए आप हैं तो ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क आपकी पच्चीस रुपये की लगेगी। यानी कि आपकी सिर्फ अभी पच्चीस रुपये लगेंगे। उसके बाद जब आपका शॉर्ट लिस्टिंग हो जाएगा तो आपका मेंस के लिए हो सकता है अलग से फॉर्म भरवाया जाए। ठीक है, तो अभी के लिए आपको सिर्फ पच्चीस रुपये इसको चुकाने हैं। ये आप ऑनलाइन या एसबीआई चालान के माध्यम से भी इसको आप, अ, किसी भी स्टेट बैंक की ब्रांच में इसको भुगतान कर सकते हैं। अब इसकी हम देख लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या अनिवार्य अर्हता जिसे बोलते हैं हम। तो इसके लिए आप चाहे प्रवर वर्ग सहायक के लिए हों, अवर वर्ग सहायक के लिए हों या supply inspector के लिए, किसी भी पद के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, इसमें सभी के लिए दो चीज़ें आपकी कंपलसरी रहेंगी। पहला है आपका जो पीईटी 2021 में आपका एग्ज़ाम हुआ था, पीईटी 2021, इसमें आपका अपीयर होना कंपलसरी है। UPSSSC के द्वारा लास्ट ईयर से पीईटी का यानी प्री एग्ज़ाम टेस्ट एक करवाया जाता है मेन एग्ज़ाम के लिए, तो इसमें आपका अपीयर होना कंपलसरी है। यदि आप इसमें अपीयर नहीं है तो इस, इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये तो हुई आपकी पहली शर्त। और दूसरी शर्त ये है कि आप किसी भी विषय में स्नातक उपाधि यानी कि किसी भी विषय में आप कम से कम ग्रेजुएशन किए हुए हों, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन यहाँ पर आपकी रहेगी। सभी पदों के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप चाहे प्रवर वर्ग के, के लिए देखें, अवर वर्ग के लिए देखें या पूर्ति निरीक्षक के लिए आप देखें, सभी के लिए यहाँ पर आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन समान रखी गई है। शैक्षणिक अर्हता के साथ ही साथ में हमें यहाँ पर आयु सीमा यानी कि एज लिमिट के बारे में भी जानकारी ले लेनी चाहिए। यहाँ पर जो आपकी एज लिमिट है वो आपकी 1 जुलाई 2022 को 21 वर्ष से कम ना हो और 40 वर्ष से अधिक ना हो। यह जो आपकी एज लिमिट है वह आपकी सामान्य वर्ग के लिए है, यानी कि कब आपकी पहली जुलाई यानी कि 1 जुलाई 2022 से लेकर आपकी 21 वर्ष से कम ना हो और 40 वर्ष से अधिक ना हो। हालांकि जो कैंडिडेट्स उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं उनके लिए यहाँ पर आरक्षण का प्रावधान है या आयु सीमा में वरीयता दी जाएगी। जैसे ओबीसी के लिए अन्य पिछड़ा वर्ग के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको 3 साल की वरीयता दी जाएगी। वहीं पर एससी और एसटी के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको 5 साल की वरीयता दी जाएगी। यानी कि अगर इसके अनुसार हम देखें तो ओबीसी के कैंडिडेट 43 ईयर तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं और एससी एसटी के कैंडिडेट आप 45 साल तक के अप्लाई कर सकते हैं। यह है आपकी एज लिमिट। साथ ही साथ में भूतपूर्व सैनिक हैं, एक्स सर्विसमैन, इन सब कुशल खिलाड़ी हैं, इन सभी के लिए आपका यहाँ पर एज लिमिट के में वरीयता दी जाएगी। अब इसके बाद यहाँ पर हम वैकेंसी डिटेल देख लेते हैं। यहाँ पर पदों का विवरण है, किस पोस्ट के लिए कितने पद दिए गए हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे प्रवर वर्ग सहायक के लिए। यहाँ पर जो आपका वेतनमान है वो 35,400 से लेकर 1,12,400 तक होगा, लेवल 6 पर होगा। और आयु सीमा हमने आपको बता ही दिया है 21 से 40 वर्ष। यहाँ पर जो कुल वैकेंसी है प्रवर वर्ग सहायक यानी कि सीनियर असिस्टेंट के लिए वह है 11 वैकेंसी है। इसमें जो पदों की है वो स्थायी और अस्थायी दोनों तरह के पद शामिल किए गए हैं। तीनों ही वैकेंसी में स्थायी और अस्थायी दोनों ही तरह के पद हैं। तो जो प्रवर वर्ग सहायक है इसमें कुल 11 वैकेंसी में सामान्य वर्ग के लिए 4 वैकेंसी है, एससी के लिए 2 वैकेंसी है, एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, ओबीसी के लिए 4 वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 वैकेंसी दी गई है। दूसरी वैकेंसी हमारी आती है अवर सहायक वर्ग, अवर वर्ग सहायक यानी कि Lower Assistant. इसमें भी आपका 29,000 से लेकर 92,300 तक लेवल 5 पर इसमें आपका जो वेतनमान है वो रहेगा। उम्र आपकी 21 से 40 तक की रहेगी और इसमें कुल वैकेंसी जो Lower Assistant है 20 वैकेंसी है। इसके लिए 20 वैकेंसी में 8 वैकेंसी आपकी सामान्य वर्ग के लिए, 4 वैकेंसी आपकी एससी कैंडिडेट के लिए, एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं, ओबीसी के लिए 6 वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 2 वैकेंसी दी गई है। इसके आगे हमारा अगला है खाद्य तथा रसद विभाग में पूर्ति निरीक्षक या supply inspector के लिए इसमें आपकी जो वेतनमान रहेगा वो तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ ग्रेड पे बयालीस सौ के बीच में रहेगा। इसमें भी आपकी जो एज लिमिट है वो इक्कीस से चालीस वर्ष रहेगी और इसमें supply inspector के लिए कुल आपकी जो पद दिए गए हैं वो पैंतालीस पद दिए गए हैं। इन पैंतालीस पदों में तैंतीस पद सामान्य वर्ग के लिए दिए गए हैं, दो पद एससी के लिए, एसटी के लिए तीनों में ही कोई पद नहीं दिए गए हैं, ओबीसी के लिए छः पद और ईडब्ल्यूएस के लिए चार पद दिए गए हैं। अब इसके आगे हमें जान लेना चाहिए कि इसकी जो चयन का आधार है, लिखित परी लिखित परीक्षा क्या होगी। तो यहाँ पर जो चयन का आधार है वो आप पीईटी दिए हैं, तो यदि एप्लीकेशन फॉर्म ज़्यादा आते हैं तो इसके आधार पर मेंस के लिए शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। यदि लिमिट में ही एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं तो आपको पीईटी में केवल अनिवार्य रूप से उसमें आपको अपीयर बस रहना है। इसमें फिर अगर ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म नहीं आते हैं तो इसमें कट ऑफ नहीं बनेगी मेंस के लिए। तो यहाँ पर जो आपकी लिखित परीक्षा होगी वो आपका सिर्फ एक रिटर्न पेपर होगा, वन डे एग्जाम की तरह, और यहाँ पर साक्षात्कार नहीं होगा क्योंकि ग्रुप सी का साक्षात्कार बंद कर दिया गया है। यहाँ पर आगे हम देखते हैं कि परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। तो जो अभी परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम है, यानी कि जो एग्ज़ाम स्कीम और सिलेबस जिसे बोलते हैं, वो अभी वेबसाइट पर ऑफिशियली नहीं आया है। तो ऑफिशियली है आपको बाद में बता दिया जाएगा, जैसे ही आएगा आपको हमारे माध्यम से बता दिया जाएगा, हम आपको सूचित जरूर करेंगे। तो यह थी आपकी जानकारी आज के लिए। अब इसके आगे हमारा है कि हम इसको अप्लाई कैसे करेंगे, आवेदन प्रक्रिया संबंधी निर्देश। जिन कैंडिडेट्स ने लेखपाल का आवेदन किया होगा या महिला का जो सहायक हेल्थ वर्कर थी उसके लिए आवेदन किया होगा, उनको पता होगा कि कैसे आवेदन इसमें करना है। लेकिन जिन लोगों ने नहीं किया तो उनके लिए बता देना चाहता हूँ कि जो आपकी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि जो आपने पीईटी के एग्ज़ाम दिया था उसके रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद आपको अपना पर्सनल डिटेल जैसे नाम है, आपका मोबाइल नंबर है, आपकी डेट ऑफ बर्थ है, आपका जेंडर भरना पड़ेगा, आप मूल निवासी हैं या नहीं है, और साथ ही में कैटेगरी यहाँ पर आपको फिल करनी पड़ेगी। ये आपकी बेसिक पर्सनल डिटेल होती है। इसको फिल करने के बाद आपको एक ओटीपी मिलेगा, वह ओटीपी आपको वहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। फिर इसकी जब आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप अपनी अदर जानकारी भरेंगे, जैसे अपनी अनिवार्य शैक्षिक अर्हता जानकारी भरेंगे, जो आपका उत्तीर्ण करने का वर्ष होगा, आपके टेंथ का, ट्वेल्थ का, हाई स्कूल इंटरमीडिएट का, साथ ही साथ में जो आपके ग्रेजुएशन का पासिंग ईयर होगा, आपका सर्टिफिकेट नंबर या रोल नंबर होगा, जो भी वहाँ पर आपका मेंशन होगा उसमें आपको आपको फिल करना है। फिर उसके बाद आपको एक कैप्चा दिया रहता है जो कि आपको इंटर वेरिफिकेशन कोड के नाम से रहेगा कैप्चा, उसका आपको बॉक्स में फिल करके और आगे आपको सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे यहाँ पर आपको एक ग्यारह अंकों का रजिस्ट्रेशन नंबर इस एग्ज़ाम के लिए आपको जनरेट कर दिया जाएगा। इसके बाद आपके फ़ोटो और जो और फ़ोटो और साइन जो अपलेट अपलोड किए गए थे इसमें आपको दिखाई देंगे जो आपने पीटी में अपलोड किए थे। और यहाँ पर आपकी फ़ोटो और साइन में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा, यानी कि फ़ोटो और साइन आपको बदलने की अनुमति नहीं होगी। आप वहाँ पर केवल अपने फ़ोटो और साइन को देखकर कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे और कुछ अतिरिक्त जानकारियाँ रहेंगी और आपकी कुछ डिक्लेरेशन रहेंगे, उसको आपको चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और आगे आपके यहाँ पर घोषणा पत्र आ जाएगा, उसको क्लिक करके आपको फाइनल सबमिशन करना है। इसके बाद आपका फ़ीस पेमेंट का जो भुगतान होगा, फ़ीस पेमेंट के लिए आपका एक विंडो स्क्रीन ओपन हो जाएगी। उसमें आपको सेलेक्ट करना है कि आप ऑनलाइन फ़ीस पेमेंट करना चाहते हैं या ऑफलाइन फ़ीस पेमेंट करना चाहते हैं। यहाँ पर आपकी जैसे ही आपकी फ़ीस पेमेंट हो जाती है तो उसके बाद आपको डबल वेरिफिकेशन मोड भी यहाँ पर करना पड़ेगा, यानी कि डबल वेरिफिकेशन आपको करना पड़ेगा। यहाँ पर जो एप्लीकेशन सेगमेंट है वहाँ पर फ़ी डिपोजिशन पर क्लिक करके आप अपने इंटरनेट के माध्यम से या internet banking, debit card, credit card किसी भी माध्यम से फ़ीस का भुगतान कर सकते हैं। और इसके बाद आप अपने एप्लीकेशन डैशबोर्ड पर वापस आ जाएंगे और आपका इस एग्ज़ाम के लिए जो रजिस्ट्रेशन होगा वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको दी गई जानकारी समझ आई होगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप मिलेंगे आपसे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।